उसमें जो पैदा लेने वाले इस देश के भीतर जितनी भी राजनीतिक दल हैं जो चुनाव लड़ते हैं वो इस देश के संविधान में आस्था रखते हैं, उसमें भरोसा रखते हैं, चाहे वो लेफ्ट पार्टी हो, कांग्रेस पार्टी हो, बीजेपी हो।
राष्ट्रवादी आप लेफ्ट में ज्यादा थे, कांग्रेस में ज्यादा हो गए हैं। हाँ, आ रही हूँ Sambit जी। हाँ
ज्यादा और कम का सवाल नहीं है।
ठीक है,
सवाल यह है कि इस बहस को खड़ा करके कौन सी बहस को गुमराह किया जा रहा है, इसको हमको समझना पड़ेगा। हम क्या कह रहे हैं कि भाई भारत, भारत माता है हमारी, और भारत की भूमि पे पैदा होने वाला हर इंसान इस देश का नागरिक है, और वो नागरिक जब नौकरियों के बिना भटकता है, जब उसको ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं मिलता है, अस्पताल में बेड नहीं मिलता है, किसानों को आत्महत्या करनी पड़ती है, महिलाओं के साथ दुर्व्यवहार होता है, इस देश की जो राष्ट्रीय संपत्ति है उसको सोच के बताइएगा, इस देश की राष्ट्रीय संपत्ति किस
ठीक है, अब आ, आ रही हूँ संजय मैं मैं तुरंत हम्म, ठीक है,
चित्रा जी, अब यहाँ
राष्ट्रवाद के तहत बेची जा रही है?
ठीक है कन्हैया जी, अब जवाब ले लेते हैं।
बीएसएनएल राष्ट्रीय संपत्ति है, रेलवे राष्ट्रीय संपत्ति है, एयर इंडिया रा...
ठीक है, आप भी तो इस मुद्दे पर एक सेकंड सुनिए ना। कांग्रेस पार्टी में जब आपकी एंट्री होती है तो उस समय आप पूरे के पूरे कांग्रेस को बदल डालने की बात करते हैं, उसके बाद आप गायब हो जाते हैं।
चित्रा जी अब बीजेपी बीजेपी इसका जवाब दे सकती है या नहीं दे सकती है?
सारी बात आप इसी मंच से तो नहीं बोलेंगे, एक बार आपने जो सवाल खड़े किए
ठीक है, धन्यवाद।
नहीं नहीं,
नहीं
हैं सुन लीजिए।
गायब गायब कहाँ हो जाएंगे?
नहीं नहीं जी चित्रा जी, यहाँ बीजेपी का कोई औचित्य है या Aaj Tak को खाली कौन ना Aaj Tak को इन दोनों का अगर प्रोपेगेंडा कराना था तो बीजेपी को क्यों बुलाया था भैया?
ठीक है, आप नजर नहीं आए थे ना, हम लोग ढूंढ रहे थे आपको कि कन्हैया जी दिखेंगे। ठीक है, नहीं नहीं बिल्कुल ऐसा नहीं है Sambit Patra जी।
करा देती ना इन दोनों का।
ठीक है, आप बोलिए ना, साकेत जी ने अपनी बात रखी है एबीवीपी की ओर से, बोलिए
शांति से अब सुन लीजिए। हाँ नहीं, धमका बिल्कुल धमकाएंगे, क्यों नहीं धमकाएंगे?
आराम से, आराम से प्लीज।
अगर अगर दोनों का प्रोपेगेंडा करना है तो बीजेपी को बुलाने की आवश्यकता नहीं था, बोलेंगे इसको धमकाना क्या है इसमें?
ठीक है, व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं, व्यक्तिगत टिप्पणी नहीं।
इसमें धमकाना क्या है? क्या धमकाना है? हम एंकर से बात कर रहे हैं, आपसे बात नहीं कर रहे हैं।
Kanhaiya Kumar ji please, Kanhaiya ji please, Kanhaiya ji दर्शक बैठे हुए हैं, कन्हैया जी दर्शक बैठे हुए हैं, प्लीज आराम से।
आप कोई धमका नहीं रहे हैं, बोल रहे हैं कि हम भी बोलेंगे अपने विषय को।
कन्हैया जी प्लीज, दर्शक बैठे हुए हैं, आराम से, आराम से।
चित्रा जी आप कंट्रोल करिए पहले, नहीं तो देखिए कैसे कंट्रोल होना है।
ठीक है, सब लोग इतने बड़े हैं, इतने मर्यादा का ध्यान रखिए, किसी को समझाने की क्या जरूरत है।
धन्यवाद। चित्रा जी अब बोला दोनों ने, अब उत्तर दे सकते हैं कि नहीं दे सकते हैं?
प्लीज कन्हैया जी, प्लीज कन्हैया जी, दर्शक उधर हैं, व्यक्तिगत नहीं, बिल्कुल नहीं।
अरे धमका नहीं रहे हैं, बोल रहे हैं बिल्कुल कि दो लोग ही बोलते रहेंगे क्या, कि हम लोग बोलेंगे नहीं? ये क्या मजाक है?
ठीक है कन्हैया जी प्लीज, Kanhaiya Kumar ji, Kanhaiya Kumar ji please, Kanhaiya ji please, एक बार Sambit Patra की बात हो जाए।
क्या बोला आप लोग लगातार? देखिए मैं लड़ने नहीं आया हूं, मुझे शांति से बोलने दिया जाए। देखिए
साकेत आ रही हूँ Sambit जी
देखिए चित्रा जी, यहाँ बहुत सारे सवाल उठाए गए, मैं शांतिप्रिय तरीके से बिना उत्तेजना के कुछ प्रश्नों का उत्तर देता हूं। नंबर एक, यहाँ हार्दिक पटेल जी ने कहा कि Sambit Patra रोज डिबेट, अच्छी बात है, आप मुझे देखते भी हैं कि Sambit Patra डिबेट में आते हैं और कहते हैं हिंदू मुस्लिम और पाकिस्तान। हम नहीं करते हैं। जब सलमान खुर्शीद, राहुल गांधी और कई आपके नेता आके कहते हैं कि हिंदू मत, सर एक सेकेंड, ये नहीं, अरुण पुरी जी मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, ये मैं नहीं, इस प्रकार इस प्रकार से डिबेट नहीं।
प्लीज, एक सेकंड कन्हैया जी प्लीज, प्लीज एक सेकंड, एक सेकंड, उनकी बात पहले पूरी हो जाए, मैं चेक करूंगी, मैं बैठी हुई हूँ। कन्हैया जी एक सेकंड प्लीज, अगर मैं यहाँ पर इस मंच पर बैठी हुई
कलीपुरी जी आप बैठी हैं सामने,
ये गलत फैक्ट बोल रहे हैं।
हूँ, एक सेकंड प्लीज, एक
राहुल
कलीपुरी जी आप सामने
सेकंड प्लीज,
गांधी कब डिबेट में आए हैं?
बैठी है, I request you,
एक second,
नहीं
this is not the
उनकी बात
नहीं, राहुल गांधी कब debate
way of debate,
पहले पूरी हो जाने।
में आए हैं हमको बताइए तो।
this is not the way of
Kanhaiya ji please,
fact को चेक कीजिए।
debate Kalipuri ji. ये बीजेपी की तरफ से मैं request कर रहा हूं, बहुत
एक second please, please
आप आप, आ, अच्छा, आप आप उनको धमका
हम्बली रिक्वेस्ट कर रहा हूं, this is बिल्कुल
Kanhaiya ji please, Kanhaiya ji
रहे हैं,
मैं मालिक को ही कहूंगा,
please, Kanhaiya ji please,
आप मालिक को धमका रहे हैं,
धमका नहीं रहा हूं, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं,
Kanhaiya ji please,
क्या आप लाइसेंस छीन लीजिएगा?
this is not the way, this is
एक सेकंड सर प्लीज, एक सेकंड, एक सेकंड,
नहीं, आप, आप
not the way.
एक सेकंड,
धमका, आप उनको धमका, गजब हाल है।
बिल्कुल मैं रिक्वेस्ट करूंगा, जिसके टीवी चैनल में आया हूं
कन्हैया जी प्लीज, आराम से।
राहुल गांधी कब डिबेट में आए?
अच्छा एक सेकंड, मैं करेक्ट करूंगी ना, मैं बैठी हुई हूँ, आप यहाँ पर fact check मत कीजिए ना Kanhaiya please.
मैं उनसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, this is not the way, this is not a fish market.
ठीक है, एक सेकंड, आराम से प्लीज।
देखिए
पूरा देश देख रहा है, पूरा देश देख रहा है। थोड़ा सा मुझे बार बार एक एंकर अगर इतने बड़े नेताओं को मर्यादा सिखाए, खुद के भीतर झांक के तो देखिए प्लीज। कन्हैया जी आपसे भी, संबित जी आपसे भी, प्लीज। ठीक है, आपकी बारी आएगी तो बोलिएगा, अपनी बारी में बोलिए और थोड़ा इंतजार कीजिए।
चित्रा जी,
इतना धैर्य कम से कम दिखाना चाहिए हर एक नेता को।
चित्रा जी, मैं बहुत सम्मान के साथ और बहुत धैर्यपूर्वक कह रहा हूं कि हमें बहुत शांति से डिबेट करना चाहिए। मैंने बड़े शांति से दोनों भाइयों को सुना ना, मैं अपने विषय को रख रहा हूं। हम रूलिंग पार्टी हैं, सारे आक्षेप हमारे ऊपर है। अगर हम नहीं कहेंगे, मुस्कुराकर जवाब नहीं देंगे तो कौन देगा? सभी प्रश्नों का जवाब दूंगा, मगर प्लीज धीरज के साथ सुने। राहुल गांधी टीवी डिबेट पे नहीं आते हैं, कौन कह रहा है? मैंने तो नहीं कहा कि डिबेट पे आते हैं। एक सेकंड, मैंने कहा कि राहुल गांधी, सलमान खुर्शीद जब कहते हैं कि Hindutva is equal to ISIS और बोको हराम, Hindutva is equal to Muslim Brotherhood, ये प्लीज ये ऐसा हो सकता, ये
उनकी बात पूरी हो जाए कन्हैया, उसके बाद मैं फौरन आपके पास आऊंगी।
नहीं, आप अपने समय में नहीं, नहीं ऐसे नहीं, चित-, चित्रा जी ऐसे नहीं, Chitra ji this is not the way to conduct a debate.
आपकी, हाँ ठीक है, ठीक है, आराम से प्लीज, धमकी नहीं please, एक second
Please, please.
हम एक national debate में बैठे हुए हैं,
Kanhaiya ji प्लीज आराम से, ठीक है, आ, इनकी बात पूरी हो जाए मैं आऊंगी आपके पास,
This is,
ऐसे नहीं होता है।
ठीक है। संबित जी अपनी बात पूरी कीजिए प्लीज, आराम से,
ये ना, ना बिना मतलब के नहीं है, मैं
guys,
आराम से, झगड़ा नहीं करेंगे कन्हैया जी प्लीज।
बिल्कुल मतलब से कह रहा हूं। आप चुप रहिए, शांति से बैठ, बिल्कुल चुप बैठिए, चिल्लाइए मत, चुप रहिए।
राहुल गांधी बोले हैं क्या?
राहुल गांधी का बोलूंगा, क्या है राहुल गांधी? Who is
कब बोले हैं?
can
Rahul Gandhi?
जब आपकी बारी
all speakers,
क्या है वो राहुल Gandhi?
आएगी तब आप बोलिएगा,
क्या है वो? क्या औकात है उस राहुल गांधी की?
Who is Sambit Patra?
बैठिए चुपचाप।
जब आपकी बारी, एक सेकेंड इनको बोल लेने दीजिए, जब आपकी बारी आएगी तो फिर बोलिएगा
Who is Narendra Modi? Who is Amit Shah? Who is Smriti Irani? Who is Mohan Bhagwat?
excuse me, hello.
Please, आराम से, एक second
कलीपुरी जी, आप ही को उस व्यक्ति को उठाना पड़ेगा।
Can I please request all speakers?
please, please. आपकी बात आएगी तो आप
कलीपुरी जी आप ही बोलिए।
Hello?
बोलिएगा ना, आपकी बात आएगी तो आप बोलिएगा, आपकी बारी आएगी तो
Kanhaiya ji, Kanhaiya ji,
गलत फैक्ट नहीं बोलेंगे,
बोलिएगा प्लीज, ये गलत बात है,
नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं होगा,
गलत fact नहीं
Kanhaiya ji,
ये गलत बात है।
बोलेंगे,
Kanhaiya ji, एक second, एक second. Can I please, एक second, एक second.
गलत फैक्ट नहीं बोलेंगे, फैक्ट चेक करके बोलेंगे।
Can I please ask all speakers on the Aaj Tak agenda stage to keep the line of discipline? Please let Sambit Patra ji or any other speaker keep their entire point, then you may raise.
very true.
Please don't fact check them, fact check them in between. Let the moderator do that, please. Otherwise, as an audience, we don't know what's happening. We can't hear and understand it. This is not a TV debate. She does not have the facility to mute you or say, uh, producer, unka mute kar dijiye. So please, can we please hear each speaker's point of view clearly? It, as an audience, we are here to listen to you. Please give us that respect as well. Thank you, all of you.
Sambit Patra ji.
Thank you so much, thank you so much Kali ji, thank you so much for the intervention. हम नहीं चाहते हैं लड़ाई करना, वाकई नहीं चाहते हैं। और मैं दुख के साथ कह रहा हूं चित्रा जी, जो आज यहां हो रहा है एजेंडा में, वही पार्लियामेंट में भी हो रहा है। बोलने नहीं दे रहे, मुंह के आगे कोई प्लाकार्ड दिखा रहा है, कोई किसी को थ्रॉटल कर रहा है, कोई किसी को स्ट्रैंगुलेट कर रहा है, कोई कांच की दीवार तोड़ दे रहा है। मैं देशवासियों से हाथ जोड़ के एक विनती करना चाहता हूं, ये बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, देश के सबसे बड़े प्लेटफॉर्म पे बैठा हूं मैं, मैं बहुत छोटा सा व्यक्ति हूं। मैं इतना कहना चाहता हूं, देश को चलाना, देश के लिए अच्छा सोचना, देश को आगे बढ़ाने की कोशिश करना यह आसान काम नहीं है।
आप Modi जी के बारे में आप किसानों को लेकर पूछ रहे थे ना, बिल्कुल सही बात है। 700 किसान, 100 किसान, एक भी व्यक्ति अगर मृत्यु को वर्ण करता है, प्राप्त होता है, किसी को अच्छा लग सकता है क्या? चाहे मेरा विपक्षी दल हो उसको भी अच्छा लग सकता है क्या? नहीं लग सकता है। रात को कष्ट होती है, तकलीफ होती है। मगर आप बताइए, इसी Aaj Tak के चैनल पे बैठ के हमने सैकड़ों डिबेट की है, कब मुक्ति मिलेगी फार्मर्स को, कब वो अपने प्रोड्यूस को बाहर बेच सकेंगे, कब वो अपनी जो आमदनी है वो बिचौलियों को नहीं, वो उनके जेब में आएगा। कौन इस देश को संवारेगा? आप मुझे बताइए, एक व्यक्ति कौन इस देश को संवारेगा? हम लोग विश्वास ही नहीं करते हैं कि मेरा हिंदुस्तान कभी बड़ा बन सकता है, सिंगापुर बन सकता है, अमेरिका बन सकता है, because we keep on fighting. हम एक एक व्यक्ति के इंटेंट, मेरा Modi जो है ना, एक 25 पैसा आपका चोरी नहीं किया है। मैं यहां पर प्रतिज्ञा प्रण लेके बोल सकता हूं, एक नया आना आपका चोरी नहीं किया है। और मैं, मैं उस पार्टी के कार्यकर्ता के नाते नहीं, मैं भावुक होकर बोल रहा हूं। इस व्यक्ति ने, आप सोचो वो व्यक्ति कैसा सोता होगा, उस व्यक्ति को आप गाली देते हैं, उसको क्या नहीं बोलते हैं, फिर भी वो निरंतर प्रयास सिर्फ एक बात के लिए कर रहा है कि मैं जब तक हूं कुछ तो भला करूं देश का, ये केवल डिबेट ही होता रहेगा। हिंदू मुस्लिम नहीं करना चाहते हैं हम। क्या मुसलमान हमारे देश के भाई नहीं है, हमारे नागरिक नहीं है? कौन मुसलमानों के खिलाफ बोल रहा है? Aaj Tak में इतने मुसलमान भाई है, वो मेरे दोस्त हैं, हम उनके खिलाफ नहीं है। उसका अर्थ ये नहीं है कि आप कहेंगे कि राम डज नॉट एग्जिस्ट। उसका अर्थ ये नहीं है कि आप हिंदुओं को टेकन फॉर ग्रांटेड लेंगे। उसका अर्थ ये नहीं है कि आप मुझे आईएसआईएस और बोको हराम कह देंगे। मैं हिंदू हूं, मैं हिंदुत्व को मानता हूं। यहां विक्रम संपत बैठे हैं, ये हिंदुत्व को मानते हैं। मैं और विक्रम संपत बोको हराम है? मैंने मक्खी को मर नहीं कहा आज तक। मैं बोको हराम हूं? मैं कुछ नहीं खराब करता हूं, मैं आईएसआईएस हूं। और आईएसआईएस वालों को इन लोगों ने लीगल सपोर्ट दिया है, आतंकवादियों को लीगल सपोर्ट। मेरा देश टुकड़ा होगा इसके लिए अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा है, ये कहा जा सकता है क्योंकि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। और मैं अपने धर्म को बचा नहीं सकता, मैं अपने राम के पक्ष में खड़ा नहीं हो सकता, क्यों नहीं खड़ा हो सकता हूं?
ठीक है, जवाब दीजिए Kanhaiya Kumar जी। आ रही हूं साकी जी और उसके बाद आपके पास। हाँ
देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि जब हम कहते हैं कि यह देश हमारा है, हम इस देश के नागरिक हैं, भारत माता की जय कहना चाहिए, तो भारत माता के जो बच्चे हैं, 45 साल में देश में सबसे ज्यादा बेरोजगारी है। रोज रसोई गैस की कीमत बढ़ रही है, पेट्रोल और डीजल का दाम लगातार बढ़ रहा है। आप देख लीजिए, आप अखबार पलटेंगे, दिन गुजरेगा और कोई ना कोई नया सरकारी संस्थान बेच दिया जाता है। जब सरकारी संस्थान बेचे जाते हैं तो बेरोजगारी में इजाफा होता है। हम निजीकरण के खिलाफ नहीं हैं। मेरा ये कहना है कि इस देश में जब सरकारी संस्थान नहीं होंगे तो निजीकरण भी इफिशियंटली वर्क नहीं कर पाएगा। हमारा ये अनुभव है कि सरकारी स्कूल होता है तो जो एक बड़ी आबादी है जो निजी स्कूलों में फीस नहीं दे सकता है, उसके बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ते हैं। जो फीस दे सकते हैं उनके बच्चे प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं। सरकारी बैंक होता है तो एफिशिएंटली प्राइवेट बैंक काम करता है। आज बैंकों को बेचने की तैयारी की जा रही है, एलआईसी बेचा जा रहा है। ये जो राष्ट्रवाद के नाम पे राष्ट्रीय संपत्ति की बिकवाली हो रही है, हम उसका विरोध कर रहे हैं। इन सवालों का जवाब देने की बजाय ये क्या करते हैं, बोको हरम करते हैं। कौन कह रहा है कि आप बोको हरम हैं?
आप आरएसएस हैं महाराज, आपको कोई बोको हरम नहीं कर रहा है। आप आरएसएस हैं और आरएसएस ने 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में, क्यों संपत जी मैं ठीक कह रहा हूं ना, भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा नहीं ली थी। ये इतिहास में गलत बोल रहा हूं या सही, ये मुझे ठीक कीजिएगा। और आरएसएस ने कभी भी इस देश के तिरंगे झंडे को स्वीकार नहीं किया। उसने कहा कि हमारा धर्म हमें इस बात की इजाजत नहीं देता है कि तीन रंग होने चाहिए झंडा में। बोलिए, हम गलत बोल रहे हैं कि सही? हम कहते हैं कि यह देश बार बार, जो साकेत ने कहा कि हम बिल्कुल ये नहीं कह रहे हैं कि भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में पैदा हुआ है, पांच हजार साल का इतिहास है और इस भूभाग पे पैदा होने वाला हर इंसान, चाहे उसकी पूजा पद्धति कुछ भी हो, चाहे उसकी मान्यता और आस्था कुछ भी हो, वो इस देश का नागरिक है और नागरिकों को बराबरी का हक दिया गया है, भले संबित जी की सरकार हो।
ठीक है, जो बातें आप कह रहे हैं ठीक है कन्हैया, हाँ ठीक है, बोलिए।
सुनिए, एक एक आखिरी बात, एक आखिरी बात, एक आखिरी बात चित्रा जी, ये बार बार 2016 से भारत तेरे भारत तेरे बोल रहे हैं। उतना बार टुकड़ा तो हम नहीं बोले हैं जितना बार ये टुकड़ा बोल चुके हैं। और क्योंकि ये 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 टुकड़ा पे पलते हैं, हम एक बार भी नहीं बोले हैं, ये टुकड़ा पे पलते हैं।
आप कितने बार बोले हैं? हाँ,
और ये बात मैं पूरे दावे के साथ कह रहा हूं कि है इनको हिम्मत तो पूछें अपने गृह मंत्री से, निकम्मा है क्या, क्यों कोई कार्रवाई नहीं हो रही है?
वो आपके गृह मंत्री नहीं है, वो आपके गृह मंत्री नहीं है।
गृह मंत्री सुनिए, मैं सुनता हूं, अब मैं अब मैं गृह मंत्री पे आता हूं।
नहीं, पूछो अपने गृह मंत्री से, क्या वो आपके गृह मंत्री नहीं है?
देश में एक गृह मंत्री गुंडा की भाषा बोलता है, किसानों को सबक सिखाने की बात करता है, उसका बेटा किसानों के ऊपर जीप चढ़ा देता है और उनके उसके बाद इनके मुंह से एक शब्द नहीं निकलता है।
आ
ये कहते हैं कि किसानों के शहादत का दुख है मुझे।
ठीक है,
आपको दुख था तो आप गए क्या? आप गए किसान के उन परिवारों के पास जिन किसानों की हत्या कर दी गई?
ठीक है, ठीक है। बाकी दो लोग भी इंतजार कर रहे हैं, लेकिन संबित जी वो गृह राज्य मंत्री टेनी को लेकर सवाल पूछ रहे हैं।
आप बात को घुमाइए नहीं, सवाल है जो मुद्दा है उसका सही
ठीक है, ठीक
चलिए अब मैं जवाब
सही जवाब
है,
देता हूं।
दीजिए।
देखिए, दो बार यहाँ पर आदरणीय अमित शाह हमारे गृह मंत्री जी को निकम्मा कहा गया है।
मैं, मैं टेनी की बात कर रहा था, मैं टेनी की बात कर रहा था, उसका बेटा जीप चढ़ाया है,
कोई बात नहीं, आपने उससे पहले गृह मंत्री, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक
ठीक है, ठीक है,
जैसा जीप नहीं
देखिए, फिर फिर
ठीक है,
चढ़ाया है, गलत मत बोलिए।
फिर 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 फिर
हम टेनी की बात कर रहे हैं।
ठीक है,
इससे पहले भी आपने गृह मंत्री निकम्मा कहा है।
टेनी गृह मंत्री है कि नहीं है पहले बोलिए।
एक मिनट, एक मिनट रुकिए, ऐसे नहीं, ऐसे
ठीक है,
टेनी गृह मंत्री है ना भाई,
ऐसे मतलब अमित शाह ठीक है ना फिर? चलिए बहुत बढ़िया, ठीक है, ठीक है, मतलब ठीक है,
वो आपको कहना पड़ेगा, नहीं तो आईटीडीसी का चेयरमैन आप नहीं रह पाइएगा साहब।
ठीक है।
फिर शुरू हो गए, यही सब चलता रहेगा।
अब सुन लीजिए, जवाब सुन लीजिए। ठीक है।
देखिए चित्रा जी, यहाँ पर तू तू मैं मैं की डिबेट लोग देख के ताली बजाने के लिए नहीं बैठे हैं, गंभीर लोग बैठे हुए हैं। आप जानते हैं चित्रा जी, विगत सत्तर वर्षों से देश में डिबेट चलता था कि अनुच्छेद तीन सौ सत्तर को कोई छू नहीं पाएगा, ये आर्टिकल हट ही नहीं सकता है। लोगों ने यहां तक कह दिया था कि Modi जी अगर हजार बार जन्म ले लेंगे तो अनुच्छेद तीन सौ सत्तर नहीं हट सकता है। यहां तक कह दिया गया था कि अगर तीन सौ सत्तर को कोई स्पर्श भी करेगा तो तिरंगा उठाने वाला कोई नहीं होगा, खून की नदियां बह जाएंगी। आज मैं गर्व के साथ कहता हूं, मेरे देश का गृह मंत्री अमित शाह है, तीन सौ सत्तर को नेस्त नाबूद कर दिया, तीन सौ सत्तर को मिटाने की क्षमता रखता है मेरा गृह मंत्री और मेरा प्रधानमंत्री। गर्व के साथ कहता हूं, निर्णय लेना क्या होता है। जो जवाहरलाल नेहरू कहते थे तीन सौ सत्तर एक दिन घिसते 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 घिस जाएगा, एक दिन में ही उसे घिसकर समाप्त करने की हिम्मत रखता है नरेंद्र Modi और अमित शाह।